इवन में संसकार का भी बहुत बड़ा मोल होता है आप अपने विचारों से स्वतंत रहिए लेकिन संसकारों से बंधे रहिए कभी भी आहंकार मत रखिए क्योंकि आप कितनी भी बुलंदी पर क्यों न चले जाएं लेकिन याद रखेगा आसमान में बैठने की ज़जा नहीं होती है जो भी बुलंदी पर जाएगा उसको एक नहीं आज नहीं तो कल उसको वापस इस धाती पर आना है इसलिए बुलंदी को देशकर बहुत जल्दी घमंड में नहीं आना चाहिए और हमेशा याद रखे बड़े बुजूर्गों से मिलकर बैठना चाहिए उनसे बाते करना चाहिए बड़े नायाब होते हैं ये लोग कुछ लम्हों में जिन्दिगी के तजरुबे बता देते हैं आप किसी भी काम को अगर लगतार एकईस दिन करते हैं तो धीरे-दीरे वह आपकी आदत बन जाती है और अगर किसी काम को लगतार नब्बे दिन कर देते हैं त जहां आपको कमफोर्ट मिलता है वो रास्ता कभी भी कोई मंजील को नहीं ले जाती है क्योंकि मंजील वाला रास्ता काफी चुनोती पूर्ण भरा होता है उसमें कमफोर्ट कभी नहीं मिलता है संघर से वेक्ति को कभी नहीं भागना चाहिए क्योंकि जीवन में जो कभी स अगर से परचित नहीं हुआ, इतिहास गवा है, वो कभी चरचित नहीं हुआ को खले लगाना नहीं जानता, वो कभी तरक्की नहीं पाता वैसे ही जिन्दगी ने मेरे कान में कहा, मलार तुकलाकार बनेगा, नाटक के से और दूसरा कुछ नहीं कर पाएगा वैसे आप ही की क्या सारे समाज की सोच सट चुकी है एजिक एकड़मिक सक्सेस इस अनली सक्सेस इन लाइफ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए